नगर निकाय चुनाव 2023 का बिगुल बज चुका है। ऐसे में हमारे साथ निर्दलीय प्रत्याशी हैं विनय सिंह भोला जी। हम इनसे बात करते हैं कि किस प्रकार से अगर इनको प्रतापगढ़ की जनता नगर पालिका अध्यक्ष चुनकर लाती है तो प्रतापगढ़ का किस प्रकार से विकास करेंगे।
देखिए, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। प्रतापगढ़ नगर पालिका की जनता ने अगर हमें चुनने का काम किया और हमारे ऊपर विश्वास जताया तो कहीं ना कहीं जनता के विश्वास पे खरा उतरने का काम करूँगा। प्रतापगढ़ नगर पालिका में 25 वर्षों से विकास, जो शहर को विकास दिखना चाहिए, जो जनता को विकास दिखना चाहिए, वो विकास कहीं हुआ नहीं है। हाँ, विकास की बात करें तो विकास कागज़ पे हुआ है। एक ही रोड को बनाना, हर छः महीने में एक ही रोड को बनाना और उस पर भुगतान कर लेना। कुछ रोडें ऐसी हैं कि जिस पे तीन तीन चार चार बार भुगतान होता है। डिवाइडर आप देखिए तो हर एक साल में डिवाइडर, वही डिवाइडर बनाया जाता है, वही डिवाइडर तोड़ा जाता है। उसमें लगे हुए जो लोहे होते हैं, ग्रिल होती है, उसको कंपनी बाग में उखाड़ के रखा जाता है। उसका प्रत्यक्ष प्रमाण दे दे रहा हूँ कि पिछले छः सात महीने पहले डिवाइडर का रेलिंग उखाड़ के कंपनी बाग में रखा गया और कुछ ही दिनों के बाद ट्रक पे रातों रात चोरी करके बेचा जा रहा था, उसको मैंने ही पकड़ा था। तीसरी बात आप करेंगे तो सबसे ज़्यादा प्रतापगढ़ नगर पालिका अगर खर्च करती है पैसा तो वो कहीं ना कहीं बिजली पे करती है। बिजली पे करने का इतना मकसद क्या है वो मैं नहीं समझ पाता हूँ। बिजली पे मेरे ख्याल से 50 परसेंट पैसा खर्च हो जाता है, लेकिन जो बिजली लगती है, लगने के तीसरे दिन ही वो टिम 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 करने लगती है। तो प्रश्न तो बहुत बड़ा है कि बिजली पे आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो बिजली जलनी चाहिए। दूसरी चीज़, अगर बिजली पे आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो नगर पालिका लगभग लगभग 20 से 25 लाख रुपए बिजली का बिल बकाया रहता है। तो कहीं ना कहीं नगर पालिका सरकारी एक विभाग है और सरकारी विभाग होते हुए भी एक सरकारी विभाग का 20 से 22 लाख रुपया बिजली का बिल बकाया हो तो कहीं ना कहीं नगर पालिका तो स्वयं चोरी कर रही है सरकार के साथ।
आप भी प्रतापगढ़ नगर पालिका में लेते हैं तो आपको यहाँ पे क्या कमियाँ दिखती हैं नगर पालिका में कि आप अध्यक्ष बनेंगे तो उन कमियों को दूर करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपसे एक ही चीज़ कहना चाहूँगा जो मुझे बार बार दिख रहा है, प्रतापगढ़ जल भराव से मुक्ति मांग रहा है, प्रतापगढ़ की जनता मुक्त होना चाहती है। भाई, मैं आपसे खुले शब्दों में कहूँ कि जिस समय बरसात इनको हटा देना चाहते हो तो ये आप साबित क्या करना चाहते हो? कहीं ना कहीं इसका मतलब ये है कि या तो आप इनको हटा दो तो ये पूर्ण रूप से ये समझ जाएँगे कि मुझे रहना कहाँ है। आपने कभी एक सफ़ेद पट्टी नहीं खींचा कि आपको इस दायरे के बाहर नहीं आना है, हाँ इसके अंदर रहना है, आपको कोई नहीं छेड़ेगा।
बेल्हा नगर पालिका में सबसे बड़ी समस्या पार्किंग की भी है।
देखिए, पार्किंग की समस्या है। मैं सदस्य जिला योजना समिति में सदस्य हूँ और मैं आपको बता दूँ, आज आज मैं खुलासा कर दे रहा हूँ, नगर पालिका का जो सीमा विस्तार हुआ है, वो सीमा विस्तार विनय सिंह भोला की देन है। और नगर पालिका में जो लगातार पार्किंग की व्यवस्था की बात चल रही है, वही वो भी मेरा मुद्दा था। तीसरा मुद्दा एक मेरा और था, राजापाल टंकी से सनई उसन संधान कटरा रोड पे जल निकासी की व्यवस्था नहीं थी, वो भी मेरा ही मुद्दा था, लेकिन वो मुद्दा मेरा पूरा हो गया। और न, आ, आपको बताऊँ, सीमा विस्तार का भी मुद्दा मेरा पूरा हुआ। अब बचा है केवल और केवल पार्किंग का। तो पार्किंग की बहुत सी जगह हैं हमारे पास, लेकिन हम हमारे अंदर एक ललक होनी चाहिए, हमारे अंदर करने का एक जब जज्बा होना चाहिए। आपको बताऊँ, जब मैं मेरा और आ, मेरे कार्यकाल के अध्यक्ष जी का विरोध कैसे हो गया, हमारे कुछ लोगों ने, सभासदों ने हमसे कहा कि हम लोगों ने आपको चुनाव जिता के भेजा है, आप इनसे बोलिए कि मलमास और रमजान का महीना चल रहा है, कम से कम ये झाड़ू और चूना और पानी तो व्यवस्था कराएँ। जब मैंने उनको कहा तो इन्होंने कहा, विनय सिंह भोला जी आपकी जो जरूरत है उसको बताइए, इस शहर को मैं चलाना जानता हूँ, इनको कब कौन सा डोज देना है, किस समय देना है, मैं खूब जानता हूँ, आप परेशान ना हो। मैंने कहा अध्यक्ष महोदय, जो बात आप कह रहे हैं वो स्पीकर के सामने है, 25 वार्ड के सभासद बैठे हुए हैं। तो उस समय इन्होंने क्या कहा कि विनय सिंह भोला जी आपने मेरी राजनीति को चौपट कर दिया। तो मैं चाहूंगा कि जनता एक ऐसी चीज होती है कि जब आपके ऊपर विश्वास करती है तो आपके अपने शरीर का एक एक खून का कतरा भी उनके लिए बहा देना चाहिए।
तो हमारे साथ ये विनय सिंह भोला जी थे और इनका मुद्दा है कि नगर पालिका चुनाव अगर इनको नगर पालिका की जनता चुनकर अध्यक्ष बनाती है तो उसके बाद यहाँ पर जो भी जल निकासी की समस्या है, पार्किंग की समस्या है, उन सब चीज़ों से और जो भी समस्याएं नगर पालिका के कर्मचारियों को है उससे निजात दिलाएंगे। अमित सिंह, NEWS 21, प्रतापगढ़।